दोस्तों आज की इस वीडियो से कुछ गवर्नमेंट जॉब एस्पिरेंट्स दुखी भी हो सकते हैं, लेकिन आपको दुखी होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि सॉल्यूशन आपको इसी वीडियो में देके जाऊंगा। देखिए दोस्तों, इस टाइप का वीडियो बनाने का मेरा पर्पस आपको डिमोटिवेट करना नहीं है, बल्कि मोटिवेट करना है, आपको सच्चाई दिखाना है, सच्चाई से रूबरू कराना है, साथ ही फैक्ट्स आपको बताने हैं। क्योंकि दोस्तों अभी तक ये अंदाजा तो आपको भी लग ही चुका होगा कि इंडिया के अंदर biggest government job crisis almost आ ही चुका है। बेरोजगारी अपनी चरम सीमा पर बहुत ही तेजी से पहुंच रही है। फिलहाल भारत के अंदर सरकारी नौकरी के हाल बेहाल हो चुके हैं और इसके जिम्मेदार कौन है? हमारी सरकार। दोस्तों फैक्ट्स के बारे में बात करेंगे, प्रीवियस 10 साल का डेटा आपके साथ शेयर करूंगा, बहुत ही डीप एनालिसिस इस वीडियो में आपके सामने रखने वाला हूं, जिसको देखने के बाद आपकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। तो यार दम हो तो इस वीडियो को आखिर तक पूरे ध्यान से जरूर देखेगा और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करिएगा। अगर कोई भी ऑनलाइन टीचर इस वीडियो को देख रहा है तो उनसे भी मैं हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करूंगा कि यार इस मुद्दे के ऊपर अच्छे से विश्लेषण करें, जितनी ज्यादा हो सके अवेयरनेस फैलाए और गवर्नमेंट तक अपनी आवाज पहुंचाने की कोशिश करें। क्योंकि दोस्तों इस मोमेंट पर इस मुद्दे को उठाने की, इस मुद्दे को आगे लाने की बहुत ज्यादा जरूरत है। तो चलिए एक बार एनालिसिस के ऊपर नजर डाल लेते हैं, पूरे डेटा को अच्छे से समझ लेते हैं। देखिए दोस्तों, हम प्रीवियस 10 साल के डेटा के ऊपर नजर डालेंगे, पिछले 10 साल का एनालिसिस हम करने वाले हैं, जहां से आपको पता चलेगा गवर्नमेंट जॉब्स का डाउनफॉल। भारत के अंदर ये जो बिगेस्ट गवर्नमेंट जॉब क्राइसिस की सिचुएशन बनी है, ये कैसे बनी है। देखिए दोस्तों, 2015 में सभी एस्पिरेंट्स के लिए 10वीं 12वीं ग्रेजुएट पास वालों के लिए लगभग 212 सेंट्रल गवर्नमेंट लेवल के अंदर अपॉर्चुनिटी निकली थी। छोटे बड़े विभागों के अंदर 212 अपॉर्चुनिटी निकली थी। कहीं पर 200 वैकेंसी, कहीं पर 1000 वैकेंसी, कहीं पर 20,000, कहीं पर 30,000। मैं बात कर रहा हूं अलग-अलग रिक्रूटमेंट्स की। 2015 में लगभग 212 अलग-अलग रिक्रूटमेंट निकली, जो कि अपने आप में बहुत बड़ा नंबर था। यहां पर गवर्नमेंट जॉब की बिल्कुल भी किल्लत नहीं थी, स्टूडेंट्स तैयारी कर रहे थे, सिलेक्शन उनको मिल रहा था। अगले साल 2016 में यह नंबर घट के एक सौ सत्तानवे पर आ गया। उसके अगले साल 2017 में यह नंबर घट के एक सौ उनहत्तर पे आ गया। उसके अगले साल ये नंबर घट के 2018 में 143 पर आ गया। उसके अगले साल 2019 में ये नंबर घट के 109, मतलब 2019 में स्टूडेंट्स को 109 अलग-अलग गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज देखने को मिली। उसके बाद 2020 में कोविड 19 की वजह से सब कुछ इफेक्ट हुआ, केवल 61 ही अपॉर्चुनिटी निकल पाई। उसके बाद 2021 में चौवन अलग-अलग अपॉर्चुनिटी निकली। 2022 में यहां तो कोई कोरोना नहीं था, यहां तो सारी सिचुएशन स्टेबल थी, केवल उनचासी वैकेंसी निकली। 2023 में पिछले साल केवल 37 ही अपॉर्चुनिटी निकली और इस साल 2024 में चौंकाने वाला नंबर सामने आ रहा है, केवल अभी तक 25 ही अलग-अलग अपॉर्चुनिटी निकली स्टूडेंट्स के लिए, केवल 25 अलग-अलग भर्ती निकली सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर।
ठीक है, केवल 25, जो कि अपने आप में चौंकाने वाला नंबर है। अगर आप दोस्तों पिछले साल के डेटा के ऊपर नजर डालोगे, 2023 में 37 अपॉर्चुनिटी निकली, जिसमें से 10वीं पास वालों को 12 अपॉर्चुनिटी मिली, 12वीं पास वालों के लिए 9 अपॉर्चुनिटी थी, ग्रेजुएट पास वालों के लिए 17 अपॉर्चुनिटी थी। लेकिन इस बार सभी को चौंका दिया है, 2024 में अभी तक 25 अपॉर्चुनिटी निकली, 10वीं पास वालों के लिए केवल 4 अलग-अलग अपॉर्चुनिटी निकली, 12वीं पास वालों को अभी तक 4 अपॉर्चुनिटी मिली, बाकी बची हुई अपॉर्चुनिटी ग्रेजुएट पास वालों, डिप्लोमा होल्डर या फिर सर्टिफिकेट होल्डर के लिए है। 12वीं पास वालों के लिए ये 4 अपॉर्चुनिटीज केवल ये थी। एसएससी सीएचएसएल की एक वैकेंसी निकली थी, 12वीं पास एलिजिबल होती है केवल 3712 वैकेंसी। वहीं पर आरआरबी एनटीपीसी की वैकेंसी निकली, कितनी निकली? ऊंट के मुंह में जीरा जितनी वैकेंसी निकली, 3445। एनईवीएस जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट की वैकेंसी साल की शुरुआत में निकली थी अप्रैल में, 381 वैकेंसी, अभी तक एग्जाम भी कंडक्ट नहीं कराया गया। चौथी opportunity BSF head constable ministerial की थी, 1526 वैकेंसी, और अभी तक इसके भी एग्जाम का अता पता नहीं है। आप मुझे बता दीजिए 2024 के अंदर 12वीं पास वालों के लिए इससे अलग अपॉर्चुनिटी, इससे अलग वैकेंसी आपको कौन सी देखने को मिली? आपके पास जवाब नहीं होगा क्योंकि है ही नहीं दोस्तों। 10वीं पास वालों के लिए MTS, constable GD, NABARD office attendant, RPF constable के अलावा और कोई अपॉर्चुनिटी नहीं निकली। बाकी जितनी अपॉर्चुनिटी थी वो ग्रेजुएट पास वालों के लिए या फिर स्पेशल क्वालिफिकेशन, हायर क्वालिफिकेशन वालों के लिए निकली। मतलब दोस्तों 2024 आते आते 10वीं 12वीं पास वालों के लिए गवर्नमेंट जॉब अपॉर्चुनिटी बिल्कुल नील हो चुकी है, बिल्कुल खत्म हो चुकी है। 2024 का ये हाल है तो 2025, 26, 27 का क्या हाल होगा दोस्तों, क्योंकि नंबर कॉन्स्टेंटली घट रहे हैं। 2015 में 212 अलग-अलग अपॉर्चुनिटी मिली थी, उसके अगले साल कॉन्स्टेंटली नंबर घटा, फिर घटा, फिर घटा, फिर घटा और अब ये 25 रह गया है। 2025 में हालत क्या होगी आप सोच सकते हैं। केवल दोस्तों 4 अपॉर्चुनिटी 10वीं पास वालों के लिए, क्योंकि दोस्तों हर साल जो अननोन रैंडम या फिर इरेगुलर वैकेंसीज निकलती थी, जैसे कि डीडीए के अंदर निकल गई, सीसीआरएस डिपार्टमेंट के अंदर निकल गई, डीआरडीओ डिपार्टमेंट के अंदर निकल गई, आरबीआई के अंदर निकल गई, ये वैकेंसीज देखने को नहीं मिली है दोस्तों। रेलवे 5-6 साल के अंदर वैकेंसीज निकाल रहा है, क्या हो जाएगा, कंपटीशन इतना इकट्ठा हो चुका है। आप खुद ही यहां पर देख लीजिए, रेलवे एनटीपीसी की 5 साल में 12वीं पास वालों के लिए 3445 वैकेंसी निकल के आई, जबकि एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग पता चला है कि हर साल ट्वेल्थ पास करने के बाद लगभग 75 लाख कैंडिडेट सरकारी नौकरी की तरफ भागते हैं। वो कहते हैं कि हमने 12वीं पास कर ली, अब हमें एक अच्छी सरकारी नौकरी मिलेगी, सरकार हमें नौकरी देगी, और 75 लाख कैंडिडेट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तरफ भागते हैं। दोस्तों हर साल लगभग 1.5 करोड़ से ज्यादा स्टूडेंट्स 12वीं पास करके निकलते हैं और उनमें से 75 लाख के आसपास कैंडिडेट सरकारी नौकरी की तरफ भागते हैं। और वैकेंसीज कितनी निकल रही है एक साल में? 3445।
जो कि दो साल में पूरी होगी। 3712 वैकेंसी निकल रही है, तीन सौ इक्यासी वैकेंसी निकल रही है। बताइए किन को नौकरी मिलेगी यहां पर। एक साल में लगभग पिछहत्तर लाख स्टूडेंट सरकारी नौकरी लेने के लिए आ रहे हैं और नौकरी कितने को मिलती है? हद से हद 5000 कैंडिडेट्स को नौकरी मिल रही है बारहवीं पास वालों को। बाकी चौहत्तर लाख पिचानवे हजार स्टूडेंट्स का क्या? फिर अगले साल पिछहत्तर लाख स्टूडेंट्स फिर से आएंगे सरकारी नौकरी लेने के लिए, उसके अगले साल पिछहत्तर लाख स्टूडेंट्स और आएंगे सरकारी नौकरी लेने के लिए। और हर साल नौकरी कितने को मिल रही है? पांच हजार, दस हजार, पंद्रह हजार। पंद्रह हजार तो बहुत बड़ा नंबर है, क्योंकि बहुत सारी रिक्रूटमेंट्स ऐसी है जिनका सिलेक्शन प्रोसीजर एक से डेढ़ साल में पूरा होता है और वैकेंसीज यहां पर बहुत ही लिमिटेड है और बारहवीं पास वालों के लिए तो है ही नहीं। कंपटीशन का अंदाजा खुद आप यहां से लगा सकते हो। 2024 में एसएससी सीएचएसएल की वैकेंसी आती है कितनी? 3712। फॉर्म कितने अप्लाई होते हैं? उनतीस लाख तिरसठ हजार आठ सौ चौवन। कंपटीशन देखिए चरम पर है। एसएससी सीजीएल इस बार रिकॉर्ड तोड़ दिया दोस्तों। एसएससी सीजीएल ने 2024 में 38 लाख से ज्यादा कैंडिडेट्स ने फॉर्म डाला। देख रहे हो कंपटीशन। एसएससी एमटीएस ने तो गर्दा ही उड़ा दिया। 9000 वैकेंसी के अगेंस्ट सत्तावन लाख पैंतालीस हजार कैंडिडेट्स ने फॉर्म डाला। कंपटीशन देखिए दोस्तों, सारे रिकॉर्ड ब्रेक कर दिए। एसएससी जीडी में इस बार सैंतालीस लाख पैंतालीस हजार पांच सौ कैंडिडेट्स ने फॉर्म डाला। रेलवे एनटीपीसी पांच साल के अंदर वैकेंसी आ रही है और अंदाजा लगाया जा रहा है कि ग्रेजुएट और ट्वेल्थ पास वालों ने लगभग एक करोड़ के आसपास फॉर्म अप्लाई किए होंगे। बीएसएफ हेड कांस्टेबल की 1526 ही तो वैकेंसी थी, वहां पर भी आठ लाख पचास हजार कैंडिडेट ने फॉर्म डाल दिया। आरपीएफ की वैकेंसी कितनी थी? तार चार हजार के आसपास वैकेंसी थी और फॉर्म लगभग 22 लाख के आसपास अप्लाई हो गए। कंपटीशन देख रहे हो किस लेवल का हो रहा है। और एक साल में नौकरी कितनों को मिल रही है? सभी कैटेगरी के स्टूडेंट्स को मिलाकर एक लाख कैंडिडेट्स को भी नहीं मिल रही है दोस्तों। तो चलिए ग्राफिकली समझ लेते हैं ग्राफ कॉन्स्टेंटली कितनी तेजी से घट रहा है। 2015 का डेटा मैंने आपके सामने रख दिया। 2015 में कितनी अपॉर्चुनिटी आती थी, 2016 में कितनी अपॉर्चुनिटी आई थी, फिर 2024 में केवल 25 ही अपॉर्चुनिटी अभी तक आई। और इस बार तो लग रहा है बाकी सरकारी विभाग की तरह एसबीआई ने भी अपना पल्ला झाड़ लिया है। अभी तक क्लर्क और पीओ की वैकेंसी का कुछ भी अता पता नहीं है, साल हमारा ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है। तो देखिए दोस्तों 2015 में ग्राफ हमारा यहां से शुरू हुआ था। अब कंपटीशन बढ़ रहा है तो फैक्ट तो ये कहते हैं कि ग्राफ बढ़ना चाहिए था, वैकेंसीज ज्यादा निकलनी चाहिए थी, लेकिन दोस्तों कंपटीशन तो बढ़ ही रहा है। कंपटीशन का ग्राफ इस तरीके से जा रहा है और अपॉर्चुनिटी का ग्राफ, सरकारी नौकरी का ग्राफ इतनी स्पीड से घट रहा है। 2015 में ग्राफ यहां था और कॉन्स्टेंटली घटता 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 यहां पर जा चुका है। अगले साल 2025 में और जाएगा और फिर और जाएगा, ठीक है, तो ये नीचे ही चलता चला जाएगा। लेकिन दोस्तों फैक्ट पता है क्या है, सरकार नौकरी निकालने पर तो ध्यान नहीं दे रही है, बस डीए के पीछे पड़ी हुई है। डियरनेस अलाउंस लगातार बढ़ता जा रहा है। यहां पर देख लीजिए 2020 में लगभग बेसिक पे का डीए 17% तक किसी भी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय का। ठीक है दोस्तों, हम ये नहीं कह रहे कि भाई डीए मत बढ़ाओ, महंगाई बढ़ रही है तो डीए भी बढ़ना चाहिए, तनख्वाह भी बढ़नी चाहिए, लेकिन दोस्तों सरकारी नौकरी का क्या? अगर इतना ही ध्यान सरकारी नौकरी निकालने पे दे दे तो यार मजा ही आ जाएगा, भारत के अंदर से, देश के अंदर से बेरोजगारी खत्म हो जाएगी। 2020 में डियरनेस अलाउंस किसी की बेसिक पे का 17% हुआ करता था। उसके अगले साल 2021 में इतनी स्पीड से इसमें उछाल आया, अट्ठारह पर, अट्ठाईस प्रतिशत कर दिया गया। फिर 2022 में 28% से इसको 31% किया गया और 2022 में ही 31% से इसको 34% किया गया, 3% और बढ़ोतरी हुई थी एक ही साल के अंदर। डीए समझ रहे हो ना क्या होता है? मान के चलिए दोस्तों किसी पोस्ट के ऊपर आपका सिलेक्शन हुआ, मान के चलिए एसएससी सीएचएसएल के थ्रू ही आपने सिलेक्शन ले लिया जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट की पोस्ट के ऊपर। इस पोस्ट का बेसिक पे लगभग 19,900 के आसपास होता है शायद, ठीक है, ये आपका बेसिक पे हो गया। इस बेसिक पे में आपका डीए भी जुड़ता है, डियरनेस अलाउंस। मान के चलिए डियरनेस अलाउंस फिलहाल के टाइम पर 50% है, तो दोस्तों आपकी सैलरी का 50% कितना होता है, लगभग 9,950 रुपए होगा। तो इसमें आपका ये जुड़ जाएगा, 19,900 में 9,950 और ऐड हो जाएगा, क्योंकि बेसिक पे का 50% है। तो सैलरी आपकी यहां पर कितनी हो गई, लगभग 29,850 रुपए हो गई। इसके साथ कुछ और अलाउंसेस जुड़ते हैं, जैसे आपका हाउस रेंटल अलाउंस होता है, चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस होता है, यूनिफॉर्म अलाउंस होता है, न्यूज़पेपर अलाउंस होता है, और भी काफी सारे फंड वगैरह होते हैं, जिसके बाद इनिशियल इनहेंड सैलरी आपकी लगभग 38,000 के आसपास हो जाती है सीएचएसएल के थ्रू सिलेक्शन लेने के बाद। तो इसको बोलते हैं डीए, डियरनेस अलाउंस, मतलब महंगाई भत्ता। तो दोस्तों फिर 2023 में ये और बढ़ा, 38% हो गया, उसके बीच में इसमें और बढ़ोतरी आई और अब फाइनली 2024 में किसी भी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय का जो डीए है वो 50% है उसकी बेसिक पे का। तो आप देख सकते हैं पिछले 5 सालों में डियरनेस अलाउंस आपका लगातार कितना बढ़ा। और बात यहीं पर खत्म नहीं होती, सरकार ने फैसला किया है कि डियरनेस अलाउंस को 54% किया जाएगा, 50 से 54% डियरनेस अलाउंस को करने की बात चल रही है। ये आने वाले 2-3 महीनों के अंदर आपको दिख जाएगा। यानी कि लगातार डियरनेस अलाउंस बढ़ता जा रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट लेवल के एम्प्लॉय का, लेकिन दोस्तों नौकरी बढ़ नहीं रही है। अगर इतना ही ध्यान नौकरी के ऊपर दे दिया जाए तो यार मजा ही आ जाएगा। जिन लोग को नौकरी मिल चुकी है उनके बारे में तो सरकार सोच रही है, लेकिन जो लोग घर बैठे हैं उनके बारे में भी सोच लीजिए थोड़ा बहुत, क्योंकि हालत बहुत ज्यादा बदतर होती जा रही है। क्योंकि दोस्तों स्टूडेंट्स को अरसा हो गया है एक अच्छी सरकारी अपॉर्चुनिटी देखे, आप खुद ही देख लीजिए। देखिए दोस्तों सरकारी रिजल्ट एक ऐसा पोर्टल है जो कि सभी नई गवर्नमेंट जॉब के बारे में इंफॉर्मेशन देता है। अगर आप इसके ऊपर जाओगे तो आपको कोई भी नई सरकारी नौकरी नहीं दिखेगी, ऐसी दिखेगी जिनके लिए बहुत सारा एक्सपीरियंस मांगा गया है और वहां पर भी 2-4 वैकेंसीज। ये देख लीजिए, ये देख लीजिए, 10वीं 12वीं पास वालों के लिए आपको कोई अपॉर्चुनिटी नहीं दिखेगी, पिछले एक डेढ़ महीने से कोई भी अपॉर्चुनिटी नहीं है। देख रहे हो, दिख रहा है आपको कुछ यहां पर? बैंक ऑफ महाराष्ट्र अप्रेंटिस क्या है ये, UIIC ग्रेजुएट पास वालों के लिए, इंडियन पोस्ट आईपीपीबी, जीडीएस वालों के लिए जो ऑलरेडी काम कर रहे हैं, पीएम इंटर्नशिप, अबे क्या करे इसका यार। तो मतलब ये देखिए, बस एनटीपीसी आपकी लास्ट निकली थी, कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है दोस्तों, कोई भी। करते रहो स्क्रॉल, कहीं भी आपको नहीं दिखेगी, क्योंकि दोस्तों वो बात रही नहीं जो आज से 3-4 साल पहले थी। अब हालत बहुत ज्यादा खराब हो चुकी है। और दोस्तों बात यहीं पर खत्म नहीं होती, हम सवाल क्यों उठाते हैं, स्टूडेंट्स परेशान क्यों हैं? अब देखिए दोस्तों, गुस्सा इसी बात का ही तो है। ऐसा नहीं है कि इन सरकारी विभागों के अंदर नौकरी है ही नहीं, नौकरी है। ये सरकारी विभाग खुद जानकारी देती है कि फिलहाल इतनी खाली वैकेंसीज पड़ी हैं, बस उनको भरा नहीं जा रहा। आप रेलवे को उठा के देख लीजिए, अब भी 2 से 2.5 लाख वैकेंसीज खाली पड़ी हुई है, लेकिन वैकेंसीज कितनी निकाली जा रही है? 3000, 8000 वैकेंसीज निकाली जा रही है। पता नहीं उन वैकेंसीज का रख के क्या करने वाले हैं। लगभग सभी सरकारी विभागों के अंदर वैकेंसीज भर भर के खाली पड़ी हुई है। हर साल रिटायरमेंट होती है, लेकिन वैकेंसीज को निकाला नहीं जा रहा है, उन वैकेंसीज को भरा नहीं जा रहा प्रॉपर टाइम के ऊपर, पता नहीं क्यों। तो यार इसके ऊपर कोई भी स्पेशल कमेटी बैठनी चाहिए जो कि भारत के अंदर पढ़े लिखे जो बेरोजगार है, इधर उधर भटक रहे हैं, उनके बारे में सोचे, प्रॉपर अपडेट दे, विभागों के अंदर जो खाली पड़ी वैकेंसीज है उनको टाइम पर भरा जाए, अगर वैकेंसीज निकल गई उनके सिलेक्शन प्रोसीजर को टाइम पर पूरा करा जाए, उनके रिजल्ट जारी किया जाए, जल्द ही ज्वाइनिंग लेटर दिया जाए, ताकि स्टूडेंट्स भी इस बेरोजगारी के दाग को हटा सके। तो यार मुद्दा बस यही है कि बहुत बुरी हालत होती जा रही है गवर्नमेंट जॉब के मामले में भारत की, और ये गवर्नमेंट की वजह से हो रही है क्योंकि इसके ऊपर ध्यान नहीं दिया जा रहा है और सारी चीजें करी जा रही है, बस इसके ऊपर प्रॉपर फोकस नहीं करा जा रहा है। अब देखिए दोस्तों, अब बात उठती है कि स्टूडेंट्स क्या करें। भैया ये तो हमें भी पता है, लेकिन हम करें तो क्या करें? अब गवर्नमेंट तो जाग नहीं रही है तो हम क्या करें? तो यार स्टूडेंट्स को क्या करना है अपने एंड पर वो आप देख लीजिए। सेक्रीफाइस चॉइसेस। अब मैंने देखा है बहुत सारे स्टूडेंट्स तो अपनी चॉइसेस में ही फंसे हुए हैं, उसकी वजह से ही बेरोजगार बैठे हैं। ऐसी चॉइसेस बना रखी हैं कि यार तैयारी करूंगा तो कांस्टेबल जीडी की ही करूंगा, तैयारी करूंगा तो उत्तर प्रदेश पुलिस की करूंगा, मैं तो यार दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का वेट कर रहा हूं, मैं नहीं अप्लाई करता बीएसएफ हेड कांस्टेबल के लिए, मैं नहीं अप्लाई करता बीएसएफ हेड कांस्टेबल के लिए क्योंकि मैं तो कांस्टेबल जीडी में जाना चाहता हूं, क्योंकि बीएसएफ हेड कांस्टेबल में तो टाइपिंग टेस्ट होता है, वो मैं क्वालिफाई नहीं कर सकता, टाइपिंग मेरे बस की बात नहीं है। तो बस चॉइसेस बना के बैठे हुए गिनी चुनी। एसएससी सीएचएसएल की वैकेंसी के लिए फॉर्म अप्लाई नहीं करेंगे क्योंकि यार वो थोड़ा सा टफ होते हैं, उसमें दो दो एग्जाम होते हैं, उसमें स्किल टेस्ट भी होता है, ठीक है। उससे अच्छा तो रेलवे एनटीपीसी है, पांच साल में आई है, इतना कंपटीशन है, करोड़ कैंडिडेट्स वहां पर फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं, लेकिन नहीं एनटीपीसी में जाना है, सीएचएसएल हमारे बस की बात नहीं है, ये बड़ा लेवल होता है। तो यार क्या चीज है ये, अगर आप सरकारी नौकरी लेना चाहते हैं, आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम के फील्ड में उतर चुके हैं, तो यार आपको ऐसी चैलेंजेस देखने को मिलेंगे, आपको इन्हीं चैलेंजेस को क्रैक करना पड़ेगा। कुछ नहीं होता कि भाई ये टफ है, ये मैं नहीं कर सकता, यार थोड़ा सीरियस तो होइए, कॉन्फिडेंस तो दिखाइए। अगर आपके अंदर ये कॉन्फिडेंस है कि मैं फोड़ के रख दूंगा, इतनी मेहनत करूंगा, डेली मैं आठ आठ दस दस बारह बारह घंटे पढ़ूंगा, लेकिन इस एग्जाम को फोड़ के आऊंगा, तो यार आप बहुत ही जल्दी एक अच्छी सरकारी नौकरी उठा सकते हैं, फिर आपको कोई भी नहीं रोक सकता। तो दोस्तों ये जो चॉइसेस बना रखी है ना कि मैं तो केवल बैंकिंग की तैयारी करूंगा, एसएससी में नहीं जाऊंगा, मैं तो एसएससी की तैयारी करूंगा, बैंकिंग मेरे बस की नहीं है, मैं तो रेलवे की तैयारी करूंगा, एसएससी मेरे बस की बात नहीं है, तो ये सारी चॉइसेस छोड़ दीजिए। जितनी भी अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है ना, जितनी भी अपॉर्चुनिटी के लिए आप एलिजिबल है, जितनी भी छोटी मोटी थोड़ी बहुत सरकारी नौकरी मिल रही है, उनमें एनरोल करिए, उनके लिए फॉर्म भरिए, उनके लिए तैयारी करिए, उनका एग्जाम दीजिए, जल्दी आपको सरकारी नौकरी मिलेगी। तो फिलहाल चॉइसेस को साइड में रखिए, सिलेक्शन लेने के बाद भी आप तैयारी कर सकते हो, तब चॉइसेस रख लीजिएगा, कम से कम हाथ में एक सिक्योरिटी तो हो, हाथ में एक सरकारी नौकरी तो हो। दूसरी चीज, इंक्रीज योर क्वालिफिकेशन। बहुत सारे लोग बारहवीं पास करते हैं और गवर्नमेंट जॉब की तरफ भागने लगते हैं। ठीक है, फ्यूचर के लिए आप सीरियस हो, लेकिन उसी के साथ साथ अपने आगे की क्वालिफिकेशन के ऊपर भी फोकस करिए। बारहवीं काफी नहीं है, आपको ग्रेजुएट होना पड़ेगा, आपको एक डिग्री चाहिए। फिर चाहे आप कम से कम बीए कर लीजिए, बीकॉम कर लीजिए, बीएससी कर लीजिए, करिए, डिग्री आपके पास होनी ही चाहिए। बारहवीं के दम पर आप कुछ नहीं कर सकते। देखा ना, साल में केवल चार ही अपॉर्चुनिटी बारहवीं पास वालों के लिए निकली, बाकी सभी अपॉर्चुनिटी ग्रेजुएट पास वालों के लिए निकल रही है। तो कम से कम दोस्तों बैचलर डिग्री तो आपके पास होनी ही चाहिए। तो दोनों चीजें आप साथ साथ कर सकते हो। बी फोकस्ड, थोड़ा सा फोकस्ड हो जाइए, अब थोड़ा सा प्रिपरेशन के ऊपर फोकस करिए, अब चीजों को हल्के में मत लीजिएगा, थोड़ा आपको सीरियस होना पड़ेगा दोस्तों। फास्ट मूवर, अब थोड़ा सा तेज चलिए, ये नहीं कि आराम से पड़े हुए हो, दो दो घंटे पढ़ रहे हो कि मेरा काम हो जाएगा, अब आपको थोड़ा फास्ट चलना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, जो भी अपॉर्चुनिटी फंसे फंसे तुरंत उसके लिए फॉर्म अप्लाई करिए और डेली थोड़ा ज्यादा पढ़ना शुरू कर दीजिए, पढ़ाई को थोड़ा ज्यादा टाइम देना शुरू कर दीजिए, क्योंकि आने वाले टाइम में गवर्नमेंट जॉब की हालत और बदतर हो सकती है। Don't be a part of crowd, भीड़ का हिस्सा बन के मत चलिए। आपने देखा सभी लोग सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं तो आप भी अंधाधुंध सीजीएल के एग्जाम के पीछे पड़े हुए हैं। एक साल एग्जाम दिया डिस्क्वालीफाई, दूसरे साल दिया डिस्क्वालीफाई, तीसरे साल दिया डिस्क्वालीफाई, और कुछ आपको नजर आ ही नहीं रहा, बस सीजीएल सीजीएल सीजीएल। तो यार भीड़ का हिस्सा मत बनिए, साइड में जो अपॉर्चुनिटी निकल रही है उनके लिए भी अप्लाई करिए, भीड़ से हटके कुछ करने की कोशिश भी करते रहिए। पॉलिश योर स्किल्स, कोई भी अगर आपके पास स्किल है, अगर नहीं है तो भाई स्किल डेवलप करिए, स्किल डेवलपमेंट के ऊपर फोकस करिए। फिर चाहे वो टाइपिंग सीखना हो, स्टेनोग्राफी सीखना हो, या फिर एमएस ऑफिस सीखना हो, तो जितने भी छोटे मोटे स्किल्स है ना जो कि प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस, प्राइवेट सेक्टर्स के अंदर बहुत ज्यादा डिमांडिंग होती है, उन स्किल्स के ऊपर फोकस करिए। अगर कोई छोटा मोटा ब्लॉगिंग वगैरह का स्किल है तो उसको पॉलिश करिए, उसके ऊपर काम करिए। अगर नहीं है तो भाई ज्यादा से ज्यादा स्किल सीखने की कोशिश करिए। अगर गवर्नमेंट सेक्टर नहीं तो प्राइवेट सेक्टर सही, तो खुद, खुद को इस साइड के लिए भी, इस सेक्टर के लिए भी साथ साथ तैयार करते हुए चलिएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो कि स्टूडेंट्स को बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे इस सिचुएशन से निकलने की।
उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको समझ आ गई होगी। वीडियो का पर्पस आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कि ये वीडियो मैंने क्यों बनाई, मैं इसमें आपको क्या कहना चाहता हूं। तो दोस्तों अब थोड़ा सा सीरियस हो जाइए, डेली थोड़ी और ज्यादा मेहनत करनी शुरू कर दीजिए। जितना भी टाइम पढ़ाई को दे रहे हो फुल्ली फोकस रहिए, उस टाइम पर फुल कंसंट्रेशन के साथ पढ़िए। जितनी भी अपॉर्चुनिटी आपको दिख रही है सभी के लिए फॉर्म अप्लाई करिए, सभी एग्जाम्स के लिए तैयारी करिए और जल्दी से जल्दी सिलेक्शन उठा लीजिए, भीड़ का हिस्सा मत बनिए। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं सभी से रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़ के वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए और जितने भी टीचर्स ऑनलाइन हैं वो भी इस मुद्दे को ज्यादा से ज्यादा उठाइए ताकि किसी हायर अथॉरिटी तक पहुंच सके और इस मुद्दे को थोड़ा सा सीरियसली लिया जा सके। क्योंकि दोस्तों न्यूज चैनल्स के ऊपर भी पॉलिटिक्स वगैरह यही चलती रहती है, बेरोजगारी के मुद्दे को कोई भी नहीं उठाता है, तो हमें और आपको ही इस मुद्दे को आगे ले जाना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। मुद्दा पसंद आया हो लाइक करेगा, दोस्तों के साथ शेयर करेगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत ही जल्द, तब तक के लिए जय हिंद।